नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel Informative Duniya पर। तो साथियों, सबसे पहले सबसे पहले आज हम आपको बताने जा रहे हैं रीट लेवल वन की कट ऑफ क्या रहने वाली है। तो सभी साथी तैयार हो जाएं, वीडियो को अंत तक जरूर देखें। मैं सीधे आपको बताने जा रहा हूं कि लेवल वन की कट ऑफ क्या रहने वाली है। तो हम सबसे पहले जानेंगे जनरल की कट ऑफ, उसके बाद जानेंगे ओबीसी की कट ऑफ, उसके बाद जानेंगे ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ, और उसके बाद एससी, एसटी और पीएच कैटेगरी में ओएच, एचआई और वीआई की कट ऑफ क्या रहने वाली है। तो बने रहिए वीडियो के अंत तक, हम जानेंगे रीट लेवल वन की कट ऑफ क्या रहने वाली है। तो साथियों, जिन भी अभ्यर्थियों से हमने बात की, हमारे पास मार्क्स पहुंचे हैं, कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आए हैं, उनके आधार पर यह कट ऑफ हम आपको बताने वाले हैं। तो साथियों, सबसे पहले आपको बता दूं कि 150, 150 नंबर का, 150 क्वेश्चन आए थे इस पेपर में, और हम बताने वाले हैं आपको कि कितने क्वेश्चन सही हैं वो अपने आप को अपनी कैटेगरी में सेफ मान सकता है। तो सबसे पहले जनरल के, जनरल के साथियों, जिस भी अभ्यर्थी के 105 से लेकर 105 से लेकर 110 क्वेश्चन सही हो रहे हैं वो बिल्कुल सेफ कैटेगरी में है। मैं बता दूं साथियों, सबसे पहले आपको कि ये जो कट ऑफ है ये फाइनल कट ऑफ है, न कि डेढ़ गुना, दो गुना या ढाई गुना कट ऑफ बता रहा हूँ। फाइनल सिलेक्शन वाली कट ऑफ है ये। 105 से लेकर 110 क्वेश्चन तक जनरल कैटेगरी में जिस भी अभ्यर्थी के सही हैं वो अपने आप को बिल्कुल सेफ मान सकता है। एल वन में, एल वन में उसका चयन होगा। ओबीसी, ओबीसी कैटेगरी में जिस भी अभ्यर्थी के, जो महिला है या पुरुष है, 103 से लेकर 103 से लेकर 107 क्वेश्चन जिसके सही हो रहे हैं वो बिल्कुल सेफ है, उसका अंतिम चयन ओबीसी कैटेगरी में आवश्यक रूप से होगा। इसी प्रकार ईडब्ल्यूएस में जिसके 100 क्वेश्चन से लेकर और 105 तक, 105 क्वेश्चन तक लेकर बीच में ये कट ऑफ रहने वाली है, यानी जिसके 100 क्वेश्चन सही हो रहे हैं वो अपने आप को बिल्कुल सेफ मान सकता है। ईडब्ल्यूएस में उसका फाइनल सिलेक्शन होगा। और एससी कैटेगरी की बात करें तो 85 से, 85 से, 85 से 90 क्वेश्चन के बीच में कट ऑफ रहने वाली है, यानी जिन अभ्यर्थियों के 85 से लेकर 90 तक क्वेश्चन सही हो रहे हैं उनके फाइनल सिलेक्शन के पूरे पूरे चांस हैं। इसी प्रकार एसटी कैटेगरी की बात करें, एससी, एसटी कैटेगरी में 80 से लेकर, अ, 80 से लेकर और पिचासी, अस्सी से लेकर जिनके पिचासी क्वेश्चन सही हो रहे हैं उनका अंतिम रूप से चयन होगा। बिल्कुल मैं दावे से कह सकता हूं, यदि जनरल कैटेगरी में किसी के 105 क्वेश्चन सही हो रहे हैं, चाहे महिला है चाहे पुरुष है, उसका फाइनल सिलेक्शन होगा। ओबीसी कैटेगरी में भी 103 से ऊपर वाले बिल्कुल सेफ कैटेगरी में रहेंगे। ईडब्ल्यूएस, ईडब्ल्यूएस में जिसके 100 क्वेश्चन सही बच रहे हैं नेगेटिव मार्किंग करने के बाद, यानी जिनके इतने इतने कैटेगरी में क्वेश्चन बच रहे हैं वो अपनी अपनी कैटेगरी में बिल्कुल सेफ जोन में हैं। इसी प्रकार से पीएच की बात करूं, पीएच की बात करूं तो ओएच में 85 से लेकर 85 से लेकर और 90 क्वेश्चन जिसके सही सही बच रहे हैं उसका अंतिम रूप से चयन होगा। और एचआई की बात करूं तो 65, 65 से नीचे भी जा सकती है ये एच आई में। 65 से लेकर जो 75 के बीच एच आई की जो फाइनल कट ऑफ है पीएच कैटेगरी में जाने की संभावना है और वीआई में वीआई में लगभग सभी अभ्यर्थियों का चयन हो जाएगा। वीआई कैटेगरी में सभी अभ्यर्थियों का चयन हो जाएगा। तो सबसे पहले हमने आपको रीट कट ऑफ बताई है, ये एल वन की कट ऑफ है। तो इन अभ्यर्थियों के जितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, जनरल कैटेगरी में 105 मिनिमम क्राइटेरिया है, मेरी तरफ से ये बता रहा हूँ। ओबीसी में 103, ईडब्ल्यूएस में 100, एससी में 85, एसटी में 80। तो इन कैटेगरियों के अभ्यर्थी यदि आपके भी आपके भी सही का सही क्वेश्चनों की संख्या नेगेटिव मार्किंग होने के बाद ये बच रही है तो आप अपने आप को सेफ जोन में मांग सक, मान सकते हैं। ये जो कट ऑफ है अभ्यर्थियों, ये फाइनल कट ऑफ बता रहा हूँ, न कि डेढ़ गुणा दो गुणा। तो बिल्कुल आप लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।